नमस्कार, भारत के पहले digital mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे हेडलाइन से। फाइनल हुई रफाल डील, फ्रांस से साठ हजार करोड़ रुपए में 36 विमान खरीदेगा भारत। दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट कर लगाया बीजेपी पर आरोप, कहा बीजेपी चाहती है दिल्ली में फेल हो जाए ऑड इवन। माल्या का पासपोर्ट निलंबित, अब गैर जमानती वारंट जारी कराने की तैयारी में ईडी। मशहूर अभिनेता दिलीप कुमार की हालत सुधरी, आईसीयू से आए बाहर। तबीयत बिगड़ने के बाद मुंबई के लीलावती अस्पताल में कराया गया था भर्ती। और पेट्रोल के दाम में चौहत्तर पैसे और डीजल के दाम में एक दशमलव तीस रुपए प्रति लीटर की कटौती। शुक्रवार रात से लागू हुई नई दरें। भारत और फ्रांस के बीच रफाल सौदे पर आखिरी मोहर लग गई है। इस नए समझौते के तहत भारत 780 करोड़ यूरो करीब साठ हजार करोड़ रुपए में 36 रफाल युद्धक विमान फ्रांस में खरीदेगा। इस समझौते के कागजात पर तीन हफ्तों में दस्तखत होंगे। भारत को विमानों का पहला जत्था मिलने में कम से कम 18 महीने का वक्त लगेगा। फ्रांस ने शुरुआत में पूरी हथियार प्रणाली से लैस 36 लड़ाकू विमानों के लिए 11 अरब यूरो की मांग की थी। कीमतों को लेकर ही ये सौदा अटका हुआ था, जो कि अब साफ हो गया है। ये घटनाक्रम ऐसे समय में सामने आया है जब करीब चार महीने पहले पीएम मोदी और फ्रांस के राष्ट्रपति फ्रांसवा ओलांद ने 36 राफेल लड़ाकू विमानों की खरीद के लिए एक सहमति पत्र पर दस्तखत किए थे। जब फ्रांस के साथ 25 जनवरी को इसको लेकर एमओयू पर हस्ताक्षर हुआ तो राफेल की तरफ से कहा गया कि हम इस कदम से बहुत खुश हैं। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने बीजेपी पर आरोप लगाते हुए कहा है कि वो चाहते हैं कि ऑड इवन फेल हो जाए। सुबह ट्वीट करते हुए केजरीवाल ने आरोप लगाते हुए कहा कि बीजेपी लोगों से कह रही है कि वो ऑड इवन को ना माने। केजरीवाल ने राज्यसभा में बीजेपी सांसद विजय गोयल के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए बीजेपी को निशाने पर लिया है। हालांकि इसके साथ ही केजरीवाल ने दिल्ली की जनता पर भरोसा जताते हुए कहा कि लोग बीजेपी के इस मंसूबे को फेल कर देंगे। गौरतलब है कि दिल्ली में ऑड इवन का दूसरा चरण 15 अप्रैल से एक बार फिर लागू हो गया है, जो 30 अप्रैल तक चलेगा। ऑड इवन पार्ट टू के पहले दिन दिल्ली में सड़कों पर वाहनों की आवाजाही कम होने के मेट्रो में भीड़ बढ़ गई, जिससे मेट्रो में तकनीकी खराब की वजह से यात्रियों को परेशानी का सामना कर पड़ रहा है। कई रूटों पर मेट्रो के देरी से चलने की भी खबरें हैं।
बैंकों से धोखाधड़ी मामले में फंसे विवादास्पद कारोबारी और राज्यसभा सांसद विजय माल्या के खिलाफ लगातार शिकंजा कसता जा रहा है। एक तरफ जहां प्रवर्तन निदेशालय की सिफारिश पर जहां 9,400 करोड़ रुपए लेकर लंदन जा चुके विजय माल्या का पासपोर्ट चार हफ्ते के लिए निलंबित कर दिया गया है, तो वहीं दूसरी तरफ विजय माल्या की तरफ से आईडीबीआई बैंक से लिए गए 900 करोड़ रुपए बैंक लोन मामले की जांच कर रही ईडी ने स्पेशल पीएमएलए कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। ईडी ने कोर्ट से विजय माल्या के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी करने की मांग की है। ईडी के एक अधिकारी ने कहा, हमने विजय माल्या के खिलाफ पीएमएलए कोर्ट से गैर जमानती वारंट की मांग की है, जिस पर सुनवाई आज होगी। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता विकास स्वरूप ने बताया कि ईडी के सुझाव पर विदेश मंत्रालय के पासपोर्ट जारी करने वाले विभाग ने पासपोर्ट अधिनियम उन्नीस की धारा 10 ए के तहत विजय माल्या के पासपोर्ट की वैधता को एक माह के लिए निरस्त कर दिया है। अपने जमाने के मशहूर अभिनेता दिलीप कुमार को शुक्रवार को तबीयत बिगड़ने के बाद मुंबई के लीलावती अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वो उम्र बढ़ने के बाद होने वाली स्वास्थ्य की सामान्य दिक्कतों से पीड़ित है। दिलीप कुमार के परिजनों के मुताबिक उन्हें बीती रात लीलावती अस्पताल ले जाया गया, क्योंकि पिछले दो तीन दिनों से उनकी तबीयत फिर से बिगड़ने लगी थी। उन्हें सांस लेने में दिक्कत आ रही थी। रूटीन चेकअप के लिए वो कुछ दिन तक अस्पताल में रह सकते हैं। अस्पताल में उनकी पत्नी शायरा बानो भी मौजूद है। कुमार का इलाज कर रहे डॉक्टर जलील पारकर ने बताया कि फिलहाल चिंता की कोई बात नहीं है। वो आईसीयू से बाहर शिफ्ट किए जा चुके हैं। उनकी सेहत की नियमित निगरानी जारी है। उम्र बढ़ने के बाद ऐसी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। दिलीप साहब जल्द ही बेहतर होकर घर वापस आ सकेंगे। कोलकाता में बीजेपी की नेता और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने राज्य की सीएम और तृणमूल कांग्रेस सुप्रीमो ममता बनर्जी की जमकर खिंचाई की। जोड़ाशांको विधानसभा क्षेत्र से बीजेपी उम्मीदवार राहुल सिन्हा के समर्थन में आयोजित सभा में ईरानी ने कहा कि सीएम खुद एक महिला है, बावजूद इसके राज्य में महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं। उन्होंने कहा, ममता बनर्जी ने 2011 में मां माटी और मानुष का राग अलाप कर बंगाल की सत्ता हासिल की, लेकिन जब वो सत्ता के गलियारे में आ गई तो ना माँ को सम्मान मिला, ना माटी का महत्व बढ़ा और ना ही मानुष का जीवन बेहतर हुआ। इसलिए ये प्रश्न उठता है कि जो अपने वादे को तोड़ देते हैं, माँ का अपमान करते हैं, माटी का तिरस्कार करते हैं और मानुष के जीवन को बदतर करते हैं, क्या उन्हें दोबारा जनता का वोट पाने का अधिकार है? स्मृति ईरानी ने कहा कि ये राजनीतिक प्रतिद्वंदी अपनी बात वाद विवाद से नहीं बल्कि बम से रखते हैं। जनता में असुरक्षा का माहौल बनाकर जबरन समर्थन प्राप्त किया जाता है, लेकिन अब दीदी को ये जान लेना होगा कि पब्लिक सब जानती है और इसका जवाब मतदान के दिन देगी। प्रियंका गांधी से संबंधित एक नए खुलासे से साबित हो गया है कि वो मोल तोल करने में भी माहिर है। प्रियंका ने 14 साल पहले वाजपेयी सरकार से लुटियन दिल्ली में दो हज़ार सात सौ साठ दशमलव अठारह स्क्वायर मीटर के घर का किराया तिरपन हजार चार सौ इक्कीस रुपए से घटाकर आठ हजार आठ सौ अट्ठासी करा लिया था। प्रियंका गांधी ने इसके लिए दलील दी थी, इतनी धनराशि का भुगतान उनकी हैसियत से बाहर है। वर्तमान में प्रियंका गांधी 35 लोधी स्टेट के टाइप सिक्स सरकारी आवास के लिए इकतीस हजार तीन सौ रुपये अदा कर रही है। दरअसल सरकार ने प्रियंका गांधी और तीन अन्य प्राइवेट सिटीजन्स पंजाब के पूर्व DGP KPS Gill, All India Terrorist Front chief MS Bitta और पंजाब केसरी के एडिटर अश्वनी कुमार को सुरक्षा कारणों के चलते वीआईपी इलाके में घर प्रदान किए थे। गिल और बीटा प्रियंका गांधी के बराबर ही धनराशि का भुगतान कर रहे हैं, जबकि अश्वनी कुमार ने 2012 में घर खाली कर दिया था। पेट्रोल के दाम में चौहत्तर पैसे प्रति लीटर तथा डीजल के भाव में एक दशमलव तीस रुपए प्रति लीटर की कटौती की गई। नई दरें मध्यरात्रि से प्रभाव में आ गई। देश की सबसे बड़ी खुदरा ईंधन कंपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने कहा कि इस कटौती के बाद दिल्ली में पेट्रोल की कीमत इकसठ दशमलव एक तीन रुपए प्रति लीटर हो गई है, जो फिलहाल इकसठ दशमलव आठ सात रुपए लीटर है। इसी प्रकार डीजल की कीमत अड़तालीस दशमलव शून्य एक रुपए प्रति लीटर होगी, जो फिलहाल उनचास दशमलव तीन एक रुपए है। इससे पहले पेट्रोल के दाम में लगातार दो बार और डीजल में चार बार वृद्धि की गई थी। पेट्रोल में इससे पहले 17 मार्च को तीन दशमलव शून्य सात रुपये प्रति लीटर और 4 अप्रैल को दो दशमलव एक नौ रुपये प्रति लीटर की वृद्धि की गई थी। घटे दामों पर आईओसी ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में पेट्रोल और डीजल की कीमतों का मौजूदा स्तर और भारतीय रुपए डॉलर की विनिमय दर से दोनों ईंधन के दाम में कटौती की स्थिति बनी थी, जिसका लाभ ग्राहकों को दिया जा रहा है। जापान में एक के बाद एक लगातार तीन दिन तीन बड़े भूकंप आए। शुक्रवार को देर रात दक्षिणी जापान के कुमामोटो शहर के करीब आए भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर 7.3 रही, जिसमें अब तक 11 लोगों के मरने की जानकारी है। इससे पहले रिक्टर स्केल 7.4 का भूकंप बताया गया था, जिसके बाद जापान ने सुनामी का अलर्ट जारी किया, जिसे फिर वापस ले लिया गया। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ अमेरिका के अनुसार भूकंप का केंद्र कुमामोटो शहर की सतह है। कुमामोटो शहर की सतह से 40 किलोमीटर नीचे है। हालांकि जापान के मौसम विभाग ने भूकंप के तीव्र झटकों से अरिएक सागर और यात्सुशिरो सागर में सुनामी की आशंका जताई थी। सुनामी की एडवाइजरी के तहत समुद्री जल के खतरे को देखते हुए अरिएक और और यातुसुशिरो सागर के तटवर्ती इलाके जल्द से जल्द छोड़ने को कहा गया। स्थानीय प्रसारणकर्ता एनएचके ने कहा कि एडवाइजरी के मुताबिक भूकंप के कारण समुद्र की लहरें एक मीटर करीब 3.5 फीट की ऊंचाई तक उठ सकती है, लेकिन बाद में अलर्ट वापस ले लिया गया। तेलंगाना में इन दिनों प्रचंड गर्मी का प्रकोप है। गर्मी कितनी ज्यादा है इसका अंदाजा करीमनगर की इस अनोखी घटना से लगाया जा सकता है, जहां एक महिला फर्श पर ऑमलेट बनाती दिख रही है। महिला ने गर्मी का प्रकोप दिखाने के लिए अपने घर के बाहर फर्श पर ऑमलेट बनाया और इसकी वीडियो शूटिंग भी कराई गई। वीडियो में महिला पहले एक कटोरी में अंडा फेंटते हुए दिखाई देती है। इसके बाद वो फेंटते हुए अंडे को सूर्य की गर्मी से तपे फर्श पर उड़ेल देती है और देखते ही देखते ऑमलेट पक कर तैयार हो जाता है। तेलंगाना में इन दिनों जबरदस्त लू चल रही है। राज्य के कई इलाकों में तो तापमान लगातार ऊपर बना हुआ है और शुक्रवार को भी ये 40 से 45 डिग्री सेल्सियस के बीच रहा। पहली जीत के लिए मैदान में उतरी दिल्ली डेयरडेविल्स और किंग्स इलेवन पंजाब में से जीत शानदार खेल दिखाने वाली दिल्ली डेयरडेविल्स के हाथ लगी। दिल्ली ने पंजाब को 8 विकेट से हराया और इस जीत के हीरो दो खिलाड़ी रहे। पहले 11 रन देकर 4 विकेट लेने वाले man of the match Amit Mishra और दूसरे 42 गेंदों में 59 रन बनाने वाले Quinton de Kock. Feroz Shah Kotla के होम ग्राउंड पर दिल्ली डेयरडेविल्स ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाज का फैसला किया। शुरुआती दो ओवर कप्तान जहीर खान ने शानदार तरीके से डाले और बाकी की कमी स्पिनर अमित मिश्रा ने पूरी कर दी। पंजाब ने 20 ओवरों में 9 विकेट के नुकसान पर 111 रन बनाने में सफल रही। वहीं जीत के लिए उत्तरी दिल्ली डेयरडेविल्स ने 13.3 ओवर में 8 विकेट के साथ शानदार जीत दर्ज की। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान महेंद्र सिंह ने रियल्टी फर्म आम्रपाली से नाता तोड़ लिया है। उन्होंने कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर का पद छोड़ दिया है। बता दें कि नोएडा में कंपनी के एक हाउसिंग प्रोजेक्ट के रहने वालों ने सोशल मीडिया पर मुहिम चलाकर धोनी से आम्रपाली से अलग होने की मांग की थी। धोनी के फैसले की जानकारी देते हुए कंपनी के चेयरमैन और प्रबंध निदेशक अनिल शर्मा ने कहा, धोनी अब हमारे ब्रांड एम्बेसडर नहीं है। मैं नहीं चाहता कि आम्रपाली से जुड़े रहने के कारण उनकी छवि पर असर पड़े। धोनी और हमने मिलकर ये फैसला लिया है। गौरतलब है कि धोनी पिछले सात साल से इस कंपनी के साथ जुड़े हुए थे। वहीं शर्मा ने आश्वासन दिया कि कंपनी प्रोजेक्ट का लंबित काम अगले तीन महीने में पूरा कर लेंगी। साथ ही स्वीकार किया कि कोष की कमी और संपत्ति बाजार में मंदी की वजह से परियोजना को पूरा करने में देरी हुई है।
भारतीय हॉकी टीम ने सुल्तान अजलन शाह कप में मेजबान मलेशिया को 6-1 से हराकर फाइनल में जगह बना ली है। फाइनल में भारत का सामना विश्व विजेता ऑस्ट्रेलिया से होगा। भारत के लिए रमनदीप सिंह ने दो गोल किए। उनके अलावा चांडानाग थिमी, हरजीत सिंह, दानिश मुस्तबा और तलविंद्र सिंह ने एक एक गोल दागा। मलेशिया के लिए शाहरील शबा ने इकलौता गोल किया। भारत को न्यूजीलैंड को दूसरे स्थान से हटाने के लिए मात्र एक जीत की जरूरत थी। वहीं मलेशिया को दूसरा स्थान हासिल करने के लिए भारत को आठ गोल के अंतर से हराने की जरूरत थी। ऑस्ट्रेलिया इस टूर्नामेंट में सारे मैच जीतकर पहले स्थान पर बना हुआ है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश की ताजा तरीन खबरों के लिए जुड़े रहिए मेट्रो टीवी के साथ। नमस्कार।